स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों डायबिटीज़ के मरीजों के लिए चाय पीने से जुड़ी कुछ खास जानकारी की। जी हाँ दोस्तों, डायबिटीज़ के मरीजों के लिए बिना चीनी की चाय भी नुकसानदेह हो सकती है और उसी के बारे में आज हम डिटेल में जानकारी देंगे आपको और आपको बताएंगे कि डायबिटीज़ में कौन सी चाय फ़ायदेमंद है। दोस्तों, आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं, अगर आपको डायबिटीज़ है दोस्तों और आप फीकी चाय पीते हैं तो आप ये ना समझें कि फीकी चाय पीने से आपका ब्लड शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा। जी हाँ दोस्तों, आप समझिए कि अगर आप फीकी चाय दिन में कई बार पीते हैं तो इससे भी आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ सकता है। और आज हम आपको फीकी चाय पीने के नुकसान के बारे में ही बताने वाले हैं। और दोस्तों, आज हम आपको ये भी बताएंगे कि बिना चीनी की चाय पीने से ब्लड शुगर लेवल बढ़ता क्यों है। दरअसल दोस्तों, चाय में दूध के अलावा कई ऐसे तत्व मौजूद होते हैं जो डायबिटीज़ के मरीजों के लिए हानिकारक होते हैं। और अगर आपको डायबिटीज़ है तो आपको चाय का सेवन तो अवॉइड करना ही चाहिए दोस्तों, चाय कम पीनी चाहिए। और ये भी ध्यान रखना चाहिए कि एक चाय से दूसरी चाय के बीच में कम से कम 2 घंटे का गैप तो हो। चाहे आप फीकी चाय ही पिएं, लेकिन इतना गैप बेहद ज़रूरी है। तो दोस्तों, जानते हैं कि कैसे नुकसान करती है चाय। तो सबसे पहली बात है कि आप जब दूध वाली फीकी चाय पीते हैं, यानी फुल फैट मिल्क से बनी हुई चाय, तो आप समझिए कि फुल फैट मिल्क अपने आप में शुगर लेवल बढ़ाने के लिए काफ़ी है। दोस्तों, हम ये भी समझते हैं कि अगर डायबिटीज़ में फीकी चाय पी रहे हैं तो कितनी भी पी सकते हैं, लेकिन ये बात भी ठीक नहीं है, क्योंकि आप जितनी ज़्यादा बार चाय पियेंगे उतनी ज़्यादा बार ही दूध भी आपके शरीर के भीतर जाएगा और वो निश्चित रूप से आपकी ब्लड शुगर लेवल बढ़ाएगा। तो दूध वाली चाय भी पीना आपके लिए ठीक नहीं है, एक आध बार पी सकते हैं। दोस्तों, दूसरा नुकसान है कि चाय से आयरन एब्जॉर्ब नहीं होता आपके शरीर में। जी हाँ दोस्तों, चाय में टेनिन और पॉलीफिनॉल नाम के तत्व मौजूद हैं जो शरीर में आयरन को पूरी तरह से एब्जॉर्ब नहीं होने देते। और जब आयरन एब्जॉर्ब नहीं होगा तो इसका असर कहीं ना कहीं सीधे तौर पर आपके ब्लड पर पड़ेगा और इससे आपके भीतर हीमोग्लोबिन की मात्रा घट सकती है और स्वास्थ्य संबंधी अन्य नुकसान भी हो सकते हैं। तो ध्यान दीजिए दोस्तों। फिर आगे बात करें तो कुछ लोगों का मानना होता है कि डायबिटीज़ में गुड़ की चाय आसानी से पी जा सकती है और ये नुकसान नहीं करती, लेकिन वास्तविकता ये है दोस्तों कि डायबिटीज़ में गुड़ की चाय भी उतना ही नुकसान करती है जितना चीनी की चाय। तो गुड़ की चाय का सेवन तो बिल्कुल ना करें। हाँ, ये अलग बात है कि गुड़ अपने आप में एक पोषक तत्वों से भरपूर फूड आइटम है जिसको आप खा सकते हैं, लेकिन डायबिटीज़ में अगर आप गुड़ खाना चाहते हैं तो बहुत ही सीमित मात्रा में खाइए। एक आध बार आप चाय पी सकते हैं, लेकिन इसकी रेगुलर चाय आप बिल्कुल ना पीजिए, ये भी नुकसान देगी। जो लोग डायबिटीज़ के शिकार होते हैं वो फीकी चाय दिन भर में कई बार पी लेते हैं, जिसकी वजह से भी उनका ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाता है। दोस्तों, इसकी वजह से हीमोग्लोबिन भी कम हो सकता है, मैंने पहले ही बताया। और अगर आप ठंड के दिनों में ज़्यादा चाय पियेंगे तो कहीं ना कहीं दवा की खुराक लेने के बाद भी ब्लड शुगर लेवल बढ़ेगा, यानी आप ट्रीटमेंट के बाद भी ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों, अब सवाल ये उठता है कि आपको चाय पीनी कौन सी है। तो हम आपको बता रहे हैं, आप समझिए कि डायबिटीज़ के मरीजों को हर्बल चाय का सेवन करना चाहिए, जिसमें दूध और चीनी की जगह अदरक, नींबू, इलायची, दालचीनी आदि का इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, आप समझिए कि हर्बल टी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है और आप इसको आराम से दो से तीन बार पी सकते हैं। फिर दोस्तों, डायबिटीज़ में लेमन ग्रास टी भी पी जा सकती है। आप दो से तीन बार लेमन ग्रास टी आराम से पी सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब।